हेलो दोस्तों, welcome to my channel. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं beta function. इससे पिछले वाले वीडियो में हमने पढ़ा था gamma function के बारे में। इस बारे इस वीडियो में हम जानेंगे beta function. Beta function क्या होता है? beta function एक m और n का फंक्शन है जिसमें m और n दोनों ही पॉजिटिव होते हैं। तो कैसे लिखते हैं बीटा को? बीटा m comma n जो होता है ये किसका फंक्शन है? M और n का। तो इसकी लिमिट जीरो टू वन, ये इसके स्टैंडर्ड डेफिनेशन है फंक्शन की। X की power m minus one, one minus x की पावर n minus one, ठीक है। जो m है वो किस पर आ रहा है? X पे, m minus one, ठीक है। जो n है n minus one हो रहा है किस कौन से पार्ट पे? वन माइनस एक्स वाले पे। तो ये क्या होती है? बीटा की डेफिनेशन होती है। यहाँ पे क्या है? M भी ग्रेटर देन जीरो होगा and n also greater than zero होगा। M और n दोनों क्या होने चाहिए? पॉजिटिव होने चाहिए। ये है beta function. नेक्स्ट इसका थोड़ा वो देखते हैं। Beta m n equals to beta n m होता है, ठीक है। इसको हम कहते हैं सिमेट्री ऑफ beta function, मतलब beta function सिमेट्रिकल होता है। ये हमें क्या प्रूफ करना है? तो हमें पता है बीटा, we know that, अभी हमने डेफिनेशन लिखी है बीटा एम एन की, कितना होता है? Beta m comma n equals to zero to one x की power m minus one, one minus x की power n minus one d x, ठीक है। तो ये होती, होती है बीटा की definition. Beta m n equals to हमें क्या प्रूव करना? बीटा एन एम। तो हम क्या करेंगे, एक हमें वो पता है इंटीग्रल, अगर जो हम पढ़ते थे क्लास ट्वेल्थ की ये बात है, a to b f x d x हो तो हम क्या करते हैं, एक्स को उस फंक्शन में किससे रिप्लेस कर देते हैं, इन दोनों लिमिट्स के सम से माइनस एक्स से। तो हम जो क्या करते हैं, b plus a minus x से क्या कर देते हैं, उसको रिप्लेस कर देते हैं। तो हम भी क्या करेंगे यहाँ पे, replace x by one plus zero minus x, यानी वन माइनस एक्स। तो इसमें लिखो बीटा एम कोमा एन कितना आ जाएगा, जीरो टू वन एक्स की पावर, सॉरी एक्स को किससे रिप्लेस करना, वन माइनस एक्स से, m minus one one minus x को किससे रिप्लेस करना, वन माइनस एक्स है, n minus one d x. Beta m comma n is equal to कितना आ जाएगा, zero to one, one minus x की पावर एम माइनस वन, इसका अंडर ब्रैकेट ओपन करो, one minus one plus x की power n minus one d x. तो वन से वन कैंसिल, कितना बचा m comma n zero to one, ये कितना बचेगा, वन से वन कैंसिल हो गया, एक्स की power n minus one, one minus x की power m minus one d x. अब इसको ओरिजिनल उसकी डेफिनेशन से कंपेयर करके लिखो। देखो यहाँ पे ये हमारा beta function है, यहाँ पे देखो अपना जीरो टू वन, यहाँ पे जीरो टू वन एक्स की पावर एन माइनस वन, यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे भी एक्स है, यहाँ पावर कितनी है एम माइनस वन, यहाँ पे एन माइनस वन, यहाँ पे देखो one minus x, one minus x, x की पावर कितनी है यहाँ पे एम माइनस वन, यहाँ पे एन माइनस वन, तो एम की जगह एन हो गया, एन की जगह एम हो गया इसमें, तो इस बीटा में क्या होगा, एम की जगह एन हो जाएगा और एन की जगह एम हो जाएगा। ठीक है, ये क्या करना था, मैं प्रूफ करना था। ठीक है, इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो से मैं और स्टार से बीटा और गामा पे कुछ प्रॉब्लम्स करेंगे। और thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।